नमस्कार दोस्तों मैं चत्तिजगर राइपूर से उमेश राजन आप सबका हर्दिक अभिवादन करता हूँ जो असाधारन प्रतिवा के धनी होते हैं वो अपना मानसीक संतुलन कभी निक होते और जीवन में सफलता पाने के लिए मानसीक संतुलन का अच्छा होना बहुत जरूरी है ये मानसीक संतुलन जो दो सब्द हैं इसे आप बुनियादी तोर पर ऐसे समझ सकते हैं कि आपके बाड़ी को आपका माइंड कंट्रोल करता है और आपके माइंड को आपका मन कंट्रोल करता है उधारन के तोर पर आपके मन दिल दिमाग में जो भी विचार आते हैं जैसे भी विचार आते हैं उस अधार पर आप बात करते हैं अगर आपको मानसिक तोर पर संतुलन बनाना है तो पहले मन को नियंतरन में रखना होगा इदि मानसिक संतुलन अच्छा है तो आप रोजी रोजगार के संकट से उबर सकते हैं नौकरी छुट गई है तो उसका कुछ हल कुछ विकल्प ढूंड सकते हैं चाहे कुरोना हो या केरियर मानसिक तोर पर रेडी रहना आज के समय में बहुत जरूरी है आज हम हस्त रेका के आधार पर मानसिक संतुलन और बेरुजगारी पर बात करेंगे यदि आपका प्लेन आपमार्स खाली है जिसे हम रहु छत्र गाते हैं वहाँ एक भी रेखना हो यह प्लेन आपमार्स है यह जो वस्तिस रेका के नीचे का प्लेन आपमार्स है यह यदि खाली हो यह एक भी रेखना हो तो व्यक्तिक कभी-कभी बेरोजगार हो जाता है उसके जाप छुट जाता है कामधंदा बंद हो जाता है तो कभी-कभी धन के लिए तरसना पड़ जाता है पर जैसे कि आप इस चित्र में देख रहे हैं यदि अंगुठे में इस तरह से राउंड सेप में दो लाइने हो तो देर सबेर पैसे की व् भी जाती है उसका काम पैसे के चलते रुपता नहीं है यह भी बात है कि उसे थोड़ा धैरी का परचे देना पड़ता है धैरी रखना पड़ता है इसी तरह आपकी अनामी का उंगली और मध्यमा उंगली यह अनामी का उंगली यह अनामी का उंगली और यह मध्यमा उंगल ये जड़ में येदी एक सीधी में हो तो व्यक्ति अपना मानसिक संतुलन कभी निखोता और असे लोग बुरे समय में भी हिम्मत नहीं हारते हैं इसी तरह येदी हथेली में चत्तुसकोण की स्थिति सही हो तब भी मानसिक संतुलन अच्छा बना रहता है पहले मैं आपको बता दूँ चत्तुसकोण यानि क्वेड्रेंगल की से खाते हैं इसे मैं आपको चित्र बना कर समझाता हूँ इस चित्र में मस्तिस ग्रेखा बिलकुल सीधी है हिर्दे रेखा भी आप देखेंगे बिलकुल सीधी है हिर्दे रिखा और मस्तिस ग्रिखा दोनों समनांतर है, पिरेलल है, प्रारम में हिर्दे रिखा और मस्तिस ग्रिखा में जितना गेप है, तकरीबन उतना ही गेप आखरी में भी है, ऐसा चतुशकून यदि किसी जातक के हाथ में हो, क्लाइंड के हाथ में हो, तो उसका मानसी संतुलन अच्छा रहता है देखिए दोस्तों हस्तरिखा का सारा ज्ञान आपको सिर्फ किताबों से नहीं मिलेगा कभी-कभी तो इसे अनभाव से समझना पड़ता है मैं आपको एक सची घटन सुनाता हूं बात उन दिनों की है जब मैं अमर कंटक परियटर निस्थल घुमने गया हुआ था जहां मैं रुका हुआ था वहां दो लड़के भी बाहर से आ करके रुके हुए थे उन्होंने मुझे बताया कि हमारा पाकेट कड़ गया है अब हमारे पास ना खाने को पैसे हैं ना वापिस लॉटर ने लिए पैसे हैं उन्हों मोबाइल के चलन नहीं था मोबाइल तो यही कोई 95-96 में आया है मैंने देखा उसके हाथ में घड़ी भी नहीं थी नहीं तो घड़ी पेसकर कुछ पैसे की व्यवस्ता हो जाती उसे कुपाय कि मैं गाता अच्छा हूं पर कभी स्टेज में प्रोग्राम नहीं दिया लेकिन आज तो प्रोग्राम जैसा कुछ करना पड़ेगा उसे हर्मोनियम बजाना तो आता ही था दोनों ने मिलकर हर्मोनियम और तबले की दिवस्ता कर दी और चावराहे में बैठ कर गाने लगे देखते देखते एक घंटे में ही अच्छा पसा आगया उसने पहली बार जाना कि यदि मानसिक संतुलन अच्छा हो पास में अच्छा हुनर हो तो व्यक्ति बुरे समय से उबर सकता है कारिक्रम खत्म होने के बाद मैंने उसकी हस्त्रेका देखी न तो उसकी अनामिका दोनों एक सीद में नहीं थी और नहीं उसका जो चद्दुस्कून है वह भी समना अंतर नहीं था बलकि मस्तिस्क रिखा चंदरपरवत की ओर ज्यादा जुकी हुई थी जो उसे कलाकार हिरदय का बना रही थी फिर मैंने सुचा कि उसमें इतना अच्छा कारिक्रम देने का अगा और कांवीडनिस कहां से आगया तो उसका हात पढ़ते पढ़ते मुझे पता चला है उसका जो अंगुटा है उसका जो दूसरा परवया यह वह पतला नहीं था अच्छा भर हुआ था जिसके चलते उसमें साग्या और वह इतना अच्छा परोग्राम दे सका ते मेरे दोस्तों यदि आप देरुजगार हैं और खासकर कोरोना जैसी महामारी के चलते आपको लॉक्डाउन में रहना पड़ रहा है और आप डिप्रेशन फिल करें तो हिम्मत ना रहें अपना आत्म विश्लेशनर करें उपरवाले ने हर किसी को कुछ ने कुछ खासियत दिये जो वक्त है वो कभी ठारता नहीं है वक्त जसे भी हो गुजर जाता है जिसने काम्याबी देखी है वो खुश रहे ना रहे पर संघर्श के छणों में जिसे खुश रहना आ गया वो इंसान एक ना एक दिन काम्याब हो जाता है नमस्कार